हिंदू धर्म में लोग श्री राम को आस्था के साथ पूजते हैं। भगवान राम और सीता के विवाह के दिन देश भर में विवाह पंचमी मनाई जाती है। मार्गशीर्ष मास में शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि को विवाह पंचमी के रूप में मनाया जाता है। इस बार यानी 2020 में 19 दिसंबर शनिवार को विवाह पंचमी पड़ रही है। विवाह पंचमी पूजा का समय है। पंचमी तिथि शुरू होगी चौदह बज के बीस मिनट पे 18 दिसंबर 2020 को और इसका पंचमी का समाप्ति का समय है चौदह बज के पंद्रह उन्नीस दिसंबर 2020 को ये समाप्त होगी। मतलब पंचमी तिथि आरंभ होगी रात को 18 तारीख की रात को दो बजकर बाईस मिनट से शुरू होगी और पंचमी तिथि समाप्त होगी अगले दिन दोपहर, यानी कि 19 तारीख को दिसंबर को दो बजकर चौदह मिनट तक दोपहर में। कहा जाता है कि मार्गशीर्ष महीने में की शुक्ल पक्ष को भगवान राम और माता सीता की शादी हुई थी, तभी से इस, इसे विवाह पंचमी के नाम से जाना जाता है। इस दिन भगवान राम और सीता माता की पूजा करने से मनचाहे वरदान की प्राप्ति होती है और साथ ही सभी प्रकार की वैवाहिक समस्याओं का अंत होता है। इस दिन बालकांड में माता सीता व भगवान राम के विवाह प्रसंग का पाठ करना शुभ होता है और इसी दिन कहा जाता है कि रामचरितमानस का पाठ करने से पारिवारिक सुख की भी प्राप्ति होती है। परिवार में हमेशा बैलेंस रहता है और खुशियाँ बनी रहती हैं। कहते हैं इस दिन रात में भगवान राम और माता सीता से संबंधित भजन करना या सुनना बहुत शुभ माना जाता है। धार्मिक नज़रिए से ये विवाह पंचमी का बहुत महत्व बताया गया, मगर विवाह पंचमी के दिन शादी,ब्याह के लिए कोई शुभ मुहूर्त नहीं होता। भारत में व नेपाल के कुछ भागों में इस दिन शादी निषेध माना जाता है। आइए फ्रेंड्स, हम आपको इसके पीछे का कारण बताते हैं। लोक कथाओं में कहा गया है कि विवाह पंचमी के दिन भगवान राम व सीता की शादी हुई थी, पर शादी के बाद भगवान राम और सीता माता का जीवन कष्टों से भरा था। यही कारण है कि मार्गशीर्ष माह के शुक्ल पक्ष को शादी के लिए अनुचित बताया जाता है। अब मैं आपको एक कथा सुनाती हूँ विवाह पंचमी से संबंधित। कहा जाता है कि राजा जनक हल जोत रहे थे, उन्हें एक बच्ची मिली और उसे वो अपने महल में ले आए। वह पुत्री की तरह पालने लगे। उन्होंने उस बच्ची का नाम सीता रखा। लोग उन्हें जनक पुत्री सीता या जानकी के नाम से पुकारने लगे। ऐसा कहा जाता है कि एक बार माता सीता ने मंदिर में रखे भगवान शिव के धनुष को उठा लिया था, जिसे पिनाम कहते हैं। इस धनुष को परशुराम के अलावा कोई नहीं उठा पाया था। तब से राजा जनक ने ये घोषणा कर डाली कि जो कोई भी भगवान विष्णु के इस धनुष को उठाएगा, उसी से सीता माता का विवाह होगा।
स्वयंवर में महर्षि वशिष्ठ के साथ भगवान राम व लक्ष्मण भी दर्शक के रूप में बैठे थे। सीता माता के स्वयंवर में कोई राजाओं ने प्रयास किया, कोई भी उस धनुष को हिला ना पाया। इस प्रकार राजा जनक को देखकर महर्षि वशिष्ठ ने भगवान राम से इस स्वयंवर में हिस्सा लेने को कहा। गुरुजी की आज्ञा का पालन करते हुए भगवान श्री राम ने धनुष को उठाया, उस पर प्रत्यंचा चढ़ाने में लगे। प्रत्यंचा चढ़ते समय धनुष टूट गया। भगवान श्री राम राम के बलिष्ठ को देखकर पूरा राजमहल खुशी से झूम उठा और माता सीता उन पर मोहित हो गई और जयमाला उनके गले में डाल दी। इस तरह भव्य आयोजन में माता सीता और भगवान श्री राम का विवाह संपन्न हुआ। विवाह पंचमी पूजा विधि। विवाह पंचमी के दिन सुबह सुबह ब्रह्म मुहूर्त में स्नान करें और साफ सुथरे वस्त्र धारण करके राम विवाह का संकल्प लें। श्री राम व सीता माता की मूर्ति या प्रतिभा स्थापित करें। भगवान राम को पीले वस्त्र और माता सीता को लाल वस्त्र अर्पित करें। जानकी वल्लभाय नमः इस मंत्र का जप कम से कम 108 बार करें और भगवान राम और सीता माता का गठबंधन करें। इसके बाद रामचंद्र जी और माता सीता की आरती करें और गांठ लगे वस्त्र को अपने पास संभाल कर रख लें। पुराणों के अनुसार भगवान राम, विष्णु और माता सीता लक्ष्मी के रूप में पैदा हुए थे। राजा दशरथ के यहाँ पे रामचंद्र जी पैदा हुए और राजा जनक के घर पुत्री के रूप में सीता माता पैदा हुई। कहा जाता है कि सीता माता का जन्म धरती से ही हुआ था। तो फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही और आशा करती हूँ कि आपको ये मेरा विवाह पंचमी के द्वारा दी गई जानकारी का वीडियो बहुत पसंद आएगा और अगर फ्रेंड्स आता है तो आप इसे अपनी फैमिली फ्रेंड्स में शेयर ज़रूर कीजिएगा। थैंक यू. फिर जल्दी मिलते हैं एक अगले विषय के साथ में। तब तक के लिए गुड बाय।